प्रिय मित्रगण, आप सबों को प्रभु यीशु मसीह के पवित्र और सामर्थ्य नाम में प्रेम भरा नमस्कार। दोस्तों, इस समय आप Trans World Radio India द्वारा प्रस्तुत कार्यक्रम देख रहे हैं और आप Satya Vachan कार्यक्रम से इस समय जुड़े हुए हैं। ये कार्यक्रम आपको परमेश्वर के सत्य से जोड़ने के लिए प्रस्तुत किया जा रहा है और आप जानते हैं कि परमेश्वर आपसे प्रेम करते हैं, इसलिए आप इस कार्यक्रम में इस समय उपस्थित हैं। इस कार्यक्रम में हम परमेश्वर के अथाह सत्य को समझने की कोशिश या प्रयास कर रहे हैं। संसार के सृष्टिकर्ता ने सत्य को बाइबल के माध्यम से प्रकट किया है। हम इसे क्रमबद्ध अध्ययन के द्वारा इस समय सीख रहे हैं और मेरा विश्वास है कि आप सब इन महान सत्यों को जानकर परमेश्वर की अनंत योजनाओं को समझ रहे हैं। इस क्रम में आज लैव्यव्यवस्था की पुस्तक के 23वें अध्याय से हम इस्राएलियों को सुझाए गए पर्वों के बारे में देखेंगे। इस्राएल को जिन पर्वों को मानने के लिए कहा गया था वे सारे परमेश्वर की आराधना के लिए थे और हैं। परमेश्वर के लोगों के लिए पर्व आनंद मनाने और रीति रिवाजों में अपने समय को बिताने के लिए तब भी नहीं थे और अब भी नहीं है। ये परमेश्वर के कार्य को स्मरण करने के लिए है। ये परमेश्वर के प्रेम को समझने के लिए भी है। आज के अध्ययन में हम चार पर्वों से ऐसे ही आत्मिक बातों को सीखेंगे और वे चार पर्व हैं: परम विश्राम का दिन, फसह का पर्व, अखमीरी रोटी का पर्व और कटनी का पर्व। इन चारों में परमेश्वर के प्रेम और उसके कार्य को हम देखेंगे। तो आइए मित्रों, आज के अध्ययन को हम परमेश्वर को स्मरण करते हुए आरंभ करते हैं।
इस अध्याय का शीर्षक है पवित्र छुट्टियाँ, प्रभावशाली त्योहारें जो सब समय के लिए परमेश्वर का कैलेंडर है। यह परमेश्वर के प्रभावशाली त्योहारों का ध्यान देने योग्य अध्याय है। ये पवित्र छुट्टियाँ आनंद मनाने का समय था। उनमें से केवल एक जो प्रायश्चित का महान दिन है विलाप के लिए था और अन्य सभी आनंद और उत्सव मनाने के लिए था। परमेश्वर ने कभी नहीं चाहा कि विलाप करने वाले लोग उसके सामने आएं। वह तो आनंदित लोगों को चाहता है। ये त्यौहार सब समय के लिए परमेश्वर का कैलेंडर उपलब्ध कराता है। लेंज इस तथाकथित पर्व को एक निर्धारित समय कहता है। इसे कभी-कभी पूर्व निर्धारित समय अनुवाद किया गया है।
शायद पवित्र समय इसका सबसे उचित अनुवाद होगा। इन पर्वों का विस्तृत वर्णन पवित्र शास्त्र में कहीं और दिया गया है। वे यहाँ क्रमानुसार और उद्देश्य के साथ दिए गए हैं। विश्राम दिन जो पहले दिया गया था उसे छोड़कर सात त्योहार हैं। विश्राम दिन एक त्योहार नहीं था, लेकिन बाद में इसे पर्व में शामिल किया गया, क्योंकि यह समय मापक यंत्र के रूप में देखा जाता है। प्रकाशित वाक्य समान संख्या सात इस अध्याय में प्रमुख स्थान है। विश्राम दिन सातवां दिन है, सात पर्व हैं। पेंतिकोस्त सातवां सप्ताह का पर्व है। उसके बाद सातवां नया चाँद और उसका अगला दिन प्रायश्चित का दिन है और मिलाप का पर्व सातवां महीना पड़ता है। और लैव्यव्यवस्था के 25वें अध्याय में हम सात विश्राम वर्ष और जुबली वर्ष को देखेंगे, जो संख्या सात में समायोजित किया गया है। अखमीरी रोटी के सात दिन थे और मिलाप के पर्व में लोगों को सात दिन झोपड़ियों में रहना पड़ता था। पवित्र मिलान समारोह के इन दिनों का दो उद्देश्य था, व्यवहारिक उद्देश्य और भविष्यवाणीत्मक उद्देश्य। व्यवहारिक उद्देश्य का दो मकसद था, सामाजिक और व्यापारिक। ये पर्व बारह गोत्रों को आराधना और संगति के लिए एकत्रित करते हैं। व्यवस्था विवरण के पुस्तक 16 अध्याय 16 पद के अनुसार इन तीन समयों में आराधना के लिए सभी पुरुषों को यरूशलेम जाना जरूरी था। वे हैं फसह का पर्व, पेंतिकोस्त और झोपड़ी का पर्व। आप देख सकते हैं कि ये इस्राएली राष्ट्रों और जातियों को जोड़ने की एक कड़ी है। इसमें देश के सभी भागों से लोग आते हैं और विचारों के साथ-साथ व्यापार का आदान-प्रदान करते हैं। इन निर्देशों को मानने में असफल होना इस्राएली राष्ट्रों का उत्तर और दक्षिण राज्य में बांटने के अनेक कारणों में से एक कारण था। इनमें से अधिकांश पर्व विशेष करके फसल कटनी का पर्व देश के कृषि जीवन में से था। यह विशेष करके प्रथम फसल, पेंतिकोस्त और झोपड़ियों के पर्व के संबंध में सच था। यह परमेश्वर की आराधना को खेत, अंगूर बारी और अंजीर बगीचा के धरातल तक लाता था। परमेश्वर की स्तुति लोगों के कार्यों से जुड़ा था। उनका पसीना उनके लिए श्रद्धा बन गया था। प्रिय मित्र, इन दिनों का प्राथमिक उद्देश्य भविष्य के सभी समय का भविष्यवाणीत्मक तस्वीर देना था। इनमें से प्रत्येक पर्व ने अपनी परिपूर्णता पाई है या भविष्य में पाएँगे। इनमें से अधिकांश ने अपनी परिपूर्णता पाई है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे हम इन पर चर्चा करेंगे। प्रिय मित्र, अब हमें दिन और समय के मानने की जरूरत नहीं है। यीशु मसीह ने इस सबको पूरा कर दिया है। जैसे हम कुलुस्सियों के पत्र दो अध्याय उसके सोलह और सत्रह पद में पढ़ते हैं, इसलिए खाने पीने या पर्व या नए चाँद या विश्राम दिनों के विषय में तुम्हारा कोई फैसला न करे, क्योंकि ये सब आने वाली बातों की छाया है।
पर मूल वस्तुएँ मसीह की है। प्रिय मित्र, मुझे यहाँ बताना चाहिए कि सभी पर्व और उत्सव यहाँ शामिल नहीं हैं। सात विश्राम वर्ष और जुबली वर्ष लय व्यवस्था के 25 अध्याय में और नए चाँद का पर्व गिनती की पुस्तक 28 अध्याय उसके 11 से 15 पद में पाया जाता है। तो आइए अब हम इस अध्याय की रूपरेखा को देखें। पवित्र छुट्टियाँ अध्याय 23, पहला है विश्राम दिवस का पवित्र समय 1 से 3 पद, दूसरा फसह का पवित्र समय 4 से 5 पद, तीसरा अखमीरी रोटी का पवित्र समय 6 से 8 पद, चौथा प्रथम फल का पवित्र समय 9 से 14 पद, पांचवा पेंतिकोस्त का पवित्र समय 15 से 22 पद, छठवां तुरही का पवित्र समय 23 से 25 पद, सातवां प्रायश्चित के महान दिन का पवित्र समय 26 से 32 पद, आठवां तंबू का पवित्र समय 33 से 44 पद। अब आइए हम सबसे पहले विश्राम दिवस के पवित्र समय को देखें। हम लैव्यव्यवस्था की पुस्तक 23 अध्याय उसके 1 से 3 पद में इस प्रकार से पढ़ते हैं, जहां पर लिखा है, फिर यहोवा ने मूसा से कहा, इस्राएलियों से कह कि यहोवा के पर्व जिनका तुमको पवित्र सभा एकत्रित करने के लिए नियत समय पर प्रचार करना होगा, मेरे वे पर्व ये हैं। छह दिन कामकाज किया जाए, पर सातवां दिन परम विश्राम का और पवित्र सभा का दिन है, उसमें किसी प्रकार का कामकाज न किया जाए। वह तुम्हारे सब घरों में यहोवा का विश्राम दिन ठहरे। प्रिय मित्र, जब हम इस अध्याय का अध्ययन करेंगे तब यदि आप ध्यान देंगे तो पाएँगे कि परमेश्वर हमेशा अपने निर्देश कुछ खास लोगों को देते हैं। यह देखना रुचिकर होगा कि वह अपना निर्देश किसको देता है। व्यवस्था देने वाला के रूप में वह मूसा से कहता है और मूसा लोगों को बताता है। यद्यपि पर्व में मिलाप वाला तंबू शामिल है, फिर भी यहाँ याजकों का विशेष रूप से जिक्र नहीं किया गया है। लोगों को एक जगह एकत्रित होना था और पर्वों को इसराइल के वार्षिक कैलेंडर में सटीक बैठाना था। हर एक पवित्र समय का विशेष और विचित्र महत्व होता है। इसमें परमेश्वर का इस दुनिया के संबंध में भविष्यवाणीत्मक व्यवहार दिया गया है। प्रत्येक पर्व इस संसार के लिए परमेश्वर के कार्यक्रम का प्रतीक था, जैसे फसह का पर्व का अर्थ मसीह को क्रूस पर चढ़ाया जाना और उसकी मृत्यु, अखमीरी रोटी का अर्थ उसकी मृत्यु के कारण मसीह के साथ हमारी सहभागिता, प्रथम फल का अर्थ मसीह का पुनरुत्थान, पेंतिकोस्त का अर्थ कलीसिया की शुरुआत, नरसिंगे का अर्थ इस्राएलियों का अपने देश में वापस लाया जाना, प्रायश्चित के महान दिन का अर्थ क्रूस पर यीशु हमारे लिए मारा गया, झोपड़ी का पर्व का अर्थ भविष्य का वह समय जब इस्राएली अपने देश में हैं। प्रिय मित्र, साप्ताहिक विश्राम दिन को एक पर्व का दर्जा नहीं दिया जा सकता है। यह मूसा के पहले था और यह सृष्टि के समय से चला आ रहा है। यह इस्राएलियों को बार-बार दोहराया और याद दिलाया गया है।
और व्यवस्था विवरण पाँच के पंद्रह पद में इसे मानने का एक और कारण दिया गया है। यहाँ लिखा है, और इस बात को स्मरण रखना कि मिस्र देश में तू आप दास था और वहां से तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे बलवंत हाथ और बढ़ाई हुई भुजा के द्वारा निकाल लाया। इस कारण तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे विश्राम दिन मानने की आज्ञा देता है। मित्रों, जब इस्राएली लोग मिस्र में दास थे, उन्हें प्रतिदिन काम करना पड़ता था। यहाँ विश्राम दिन को उनके छुटकारे के साथ जोड़ा गया है। अब जब वे छुड़ाए गए तो उन्हें परमेश्वर के आराधना के लिए विश्राम दिन को अलग करना था। हर परिश्रम और क्रियाओं को बंद करना था। प्रिय मित्र, जब शुरुआती कलीसिया एक साथ एकत्रित होने के लिए सप्ताह के एक दिन को अलग करना चाहिए, तो उन्होंने सप्ताह के पहले दिन रविवार को चुना, क्योंकि वह दिन था जब प्रभु यीशु मृत्यु में से जी उठा। यही वह दिन है जब हम लोगों को पूर्ण छुटकारा दिया गया। जैसे रोमियो के पत्र चार अध्याय उसके पच्चीस पद में लिखा है, वह हमारे अपराधों के लिए पकड़वाया गया और हमारे धर्मी ठहरने के लिए जिलाया भी गया। प्रिय मित्र, विश्राम दिन पुरानी सृष्टि की है और हम लोग नई सृष्टि के हैं। जैसे कि दूसरा कुरिन्थियों के पत्र पांच अध्याय उसके सत्रह पद में लिखा है, सो यदि कोई मसीह यीशु में है तो वह एक नई सृष्टि है, पुरानी बातें बीत गई है, देखो वे सब नई हो गई। सप्ताह के पहले दिन को अलग करने के द्वारा हम प्रभु यीशु का आदर करते हैं। प्रिय मित्र, विश्राम दिन इसराइलियों के लिए एक समय मापक यंत्र था। यह सारे परिश्रम और क्रियाओं की समाप्ति और नए सप्ताह की ओर देखने की बात को कहा गया है, जहां नई सृष्टि होगी। यह एक भविष्यवाणी भी है कि यह छुटकारे की ओर देखता है। प्रथम सृष्टि में मनुष्य ने अपना विश्राम खोया, लेकिन अब छुटकारे के द्वारा उसके लिए विश्राम है, जैसे इब्रानियों के पत्र चार अध्याय उसके नौ से ग्यारह पद में लिखा है। सो जान लो कि परमेश्वर के लोगों के लिए शब्द का विश्राम बाकी है, क्योंकि जिसने उसके विश्राम में प्रवेश किया उसने भी परमेश्वर की नाई अपने कामों को पूरा करके विश्राम पाया है। सो हम उस विश्राम में प्रवेश करने का प्रयत्न करें, ऐसा ना हो कि कोई जन उनकी नाई आज्ञा ना मानकर गिर पड़े। हमारा विश्राम छुटकारा और सिर्फ छुटकारे के द्वारा है। परमेश्वर के लोगों के लिए विश्राम दिन है। यह क्या है? यह हमारे पापों के क्षमा किए जाने की निश्चयता है। मत्ती रचित सुसमाचार ग्यारह अध्याय उसके अट्ठाईस पद में प्रभु यीशु हमें बुलाते हैं, हे सब परिश्रम करने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। मित्रों, विश्राम और छुटकारा विश्राम दिन के दो पहलू हैं। विश्राम दिन एक पर्व का दिन नहीं था, यह सप्ताह की ओर संकेत करता है, न कि साल की ओर। यह एक पर्व नहीं, लेकिन एक निर्धारित समय था।
प्रिय मित्र, आइए अब हम दूसरी बिंदु फसह का पवित्र समय पर विचार करें। लैव्यव्यवस्था तेईस अध्याय के चार और पांच पद में लिखा है, फिर यहोवा के पर्व जिनमें से एक एक के ठहराए हुए समय में तुम्हें पवित्र सभा करने के लिए प्रचार करना होगा, वे ये हैं। पहले महीने के चौदहवें दिन को गोधूली के समय यहोवा का फसह हुआ करे। पर्व का वर्णन हमें पहले निर्गमन की पुस्तक बारह अध्याय में दिया गया है, लेकिन यह परमेश्वर के कैलेंडर में रखा गया है और यह पद हमें स्पष्ट बताता है कि पर्व सही मायने में फसह के साथ शुरू होता है, न कि विश्राम दिन के साथ। निर्गमन के पुस्तक बारह अध्याय उसके दो पद में परमेश्वर ने कहा कि यह महीना तुम लोगों के लिए आरंभ का ठहरे, अर्थात वर्ष का पहला महीना यही ठहरे। यह पवित्र समय मसीह की बलिदान रूपी मृत्यु और लहू की मूल्य का प्रतिनिधित्व करता है। जैसे पहला कुरिन्थियों के पत्र पांच अध्याय उसके सात पद में लिखा है, पुराना खमीर निकालकर अपने आप को शुद्ध करो कि नया गूंधा हुआ आटा बन जाओ, ताकि तुम अखमीरी हो, क्योंकि हमारा भी फसह जो मसीह है बलिदान हुआ है। प्रिय मित्र, फसह की उत्पत्ति ऐतिहासिक घटना मिस्र में अंतिम विपत्ति पहलौठे की मृत्यु से हुई। इसराइलियों को निर्देश दिया गया था कि वे मेमने की बलि करें और उसके लोहू को उनके दरवाजे के चौखट पर लगाएं। उन्हें घर के अंदर रहना था और मेमने के मांस को आग में भूनकर खाना था। मृत्यु के दूत हर एक दरवाजा से जिसमें लोहू का चिन्ह था आगे बढ़ जाता था। जब हम गिनती की पुस्तक के नवा अध्याय का अध्ययन करेंगे, हम पाएंगे कि इसराइली जब सीनै पर्वत पर थे तो उन्होंने फसह के पर्व को मनाया। फसह का पर्व यीशु मसीह का अपने शिष्यों के साथ फसह मनाने और नए पर्व प्रभु भोज स्थापना के बाद रात में यीशु के गिरफ्तारी में पूरी हुई। उसके बाद हम प्रकाशित वाक्य की पुस्तक पांच अध्याय उसके छह पद में वध किया हुआ मेमने को देखते हैं। मैं सोचता हूं कि परमेश्वर के राज्य में फिर से फसह मनाया जाएगा, जैसे कि लूका रचित सुसमाचार बाईस अध्याय उसके सोलह पद में लिखा है, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि जब तक वह परमेश्वर के राज्य में पूरा ना हो तब तक मैं उसे कभी ना खाऊंगा। प्रिय मित्र, आइए अब हम तीसरी बिंदु अखमीरी रोटी का पवित्र समय पर विचार करें। लैव्यव्यवस्था की पुस्तक तेईस अध्याय उसके छह से आठ पद में हम पढ़ते हैं, जहां पर लिखा हुआ है, और उसी महीने के पंद्रहवें दिन को यहोवा के लिए अखमीरी रोटी का पर्व हुआ करे, उसमें तुम सात दिन तक अखमीरी रोटी खाया करना। उनमें से पहले दिन तुम्हारी पवित्र सभा हो और उस दिन परिश्रम का कोई काम न करना, और सातों दिन तुम यहोवा को हव्य चढ़ाया करना।
और सातवें दिन पवित्र सभा हो, उस दिन परिश्रम का कोई काम न करना। प्रिय मित्र, यद्यपि यह अलग वर्ष माना गया है, इसका फसह के साथ नजदीकी संबंध है। फसह एक दिन माना जाता था और दूसरा दिन सप्ताह का पहला दिन अखमीरी रोटी का पर्व शुरू होता था। निर्गमन की पुस्तक के 12 अध्याय और उसके 14 से 28 पद के अनुसार इसका ऐतिहासिक उत्पत्ति का सीधा संबंध फसह से है। अखमीरी रोटी फसह के दूसरे दिन से सात दिन तक खाया जाता था। मत्ती और मरकुस में फसह और अखमीरी रोटी को एक ही पर माना गया है। प्रिय मित्र, खमीर यहाँ दूसरे जगह के समान बुराई का प्रतीक है। पहला कुरिन्थियों की पत्री पांच अध्याय उसके सात और आठ के अनुसार अखमीरी रोटी का अर्थ है छुटकारे के आधार पर मसीह के साथ संगति बनाना और इसे विश्वासी के पवित्र चाल चलन के द्वारा बनाए रखना है। इस समय कोई भी महत्वहीन कामों को नहीं करना था और उन दिनों में भाग लेने वालों को उनके दैनिक धंधों से विश्राम करना था। उन्हें तो आग के द्वारा बलिदानों को चढ़ाना था जो होम बलि, भोजन बलि या रोटी के भेंट और पाप बलि की ओर संकेत करता है। अखमीरी रोटी के सप्ताह के पहला और पांचवा दिन पवित्र सभा के विशेष दिन थे। प्रिय मित्र, फसह का अर्थ है मसीह का हमारे पापों के लिए मरना। उसके बाद यीशु हमारे लिए मरा। इस तथ्य पर आधारित हमें मसीह के साथ संगति को बनाए नहीं रखना है, बल्कि जैसे जैसे हम मसीह जीवन में आगे बढ़ते हैं, हमें पापों को अंगीकार के द्वारा अपने जीवन को शुद्ध रखना है। यूहन्ना रचित सुसमाचार तेरह अध्याय के आठ पद में हमारे प्रभु यीशु अपने शिष्यों से कहते हैं, यदि मैं तुझे न धोऊं तो मेरे साथ तेरा कुछ भी साझा नहीं। यह दर्शाता है कि यीशु के लहू का मूल्य विश्वासी के उद्धार पाने के बाद भी बना रहता है। पहला यूहन्ना की पत्री एक अध्याय उसके सात पद में लिखा है, पर यदि जैसे वह ज्योति में है वैसे ही हम भी ज्योति में चलें तो एक दूसरे के साथ सहभागिता रखते हैं और उसके पुत्र यीशु का लहू हमें सब पापों से शुद्ध करता है। यीशु का लहू हमें शुद्ध करने में निरंतर लगा रहता है। यही अखमीरी रोटी के पर्व का अर्थ है। प्रिय मित्र, आइए अब हम चौथी बिंदु प्रथम फल के पवित्र समय पर चर्चा करें। लैव्यव्यवस्था तेईस अध्याय के नौ से ग्यारह पद में हम पढ़ते हैं, फिर यहोवा ने मूसा से कहा, इस्राएलियों से कहा कि जब तुम उस देश में प्रवेश करो जिसे यहोवा तुम्हें देता है और उसमें के खेत काटो, तब अपने अपने पक्के खेत की पहली उपज का पूला याजक के पास ले आया करना, और वह उस पूले को यहोवा के सामने हिलाए कि वह तुम्हारे निमित्त ग्रहण किया जाए। वह उसे विश्राम दिन के दूसरे दिन हिलाए। प्रिय मित्र, यह पर्व नहीं मनाया जा सकता था जब तक इसराइल जंगल से बाहर नहीं निकलते और प्रतिज्ञा देश में प्रवेश नहीं करते। जब वे अपने बीज भूमि में बोते और गेहूं के प्रथम बाली को देखते, तो वे पौधे की शाखा को यहाँ वहाँ देखते और उन प्रत्येक को काटते और उनके पुलिंदा बनाते। उसके बाद उसे उपासना स्थल पर लाते और याजक उनको परमेश्वर के लिए चढ़ाता था। प्रिय मित्र, हमें यह नहीं बताया गया है कि यह ठीक किस दिन में किया गया है। यह अखमीरी रोटी के प्रथम या पर्व के अंतिम दिन में हो सकता है। यह देखना महत्वपूर्ण है कि यह सप्ताह के पहला दिन किया गया था या किसी और दिन में। यह बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि मसीह को प्रथम फल कहा गया है, जैसे पहला कुरिन्थियों की पत्री पंद्रह अध्याय उसके बीस और तेईस पद में लिखा है, परंतु सचमुच मसीह मुर्दों में से जी उठा है और जो सो गए हैं उनमें पहला फल है। परंतु हर एक अपने अपनी बारी से पहला फल मसीह, फिर मसीह के आने पर उसके लोग। फिर मत्ती रचित सुसमाचार 28 के एक में उसके पुनरुत्थान का समय स्पष्ट बताया गया है। सब्त के दिन के बाद सप्ताह के पहले दिन पह फटते ही मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम कब्र को देखने आई। मित्र, सप्ताह के पहले दिन प्रथम फल मसीह यीशु को जिलाया गया और किसी दिन कलीसिया को उसके पुनरुत्थान में शामिल किया जाएगा, लेकिन आज तक वह अकेला प्रथम फल है जो महिमामय शरीर में जिलाया गया है और कलीसिया के उठाए जाने के समय हम सब भी उठाए जाएँगे और मसीह के समान लोग कब्रों में से बाहर निकलेंगे। वह प्रथम फल है और उसके बाद जो मसीह यीशु के हैं उसके आगमन पर जी उठेंगे, जैसे कि यूहन्ना रचित सुसमाचार 12 अध्याय उसके 24 पद में लिखा है, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जब तक गेहूँ का दाना भूमि में पड़कर मर नहीं जाता वह अकेला रहता है, परंतु जब मरता है तो बहुत फल लाता है। प्रिय मित्र, आप देखिए, पहला फल का भेंट चढ़ाना यह दर्शाता था कि उसके बाद और भी फसल हैं और यह फसल मसीही लोग हैं। लैव्यव्यवस्था की पुस्तक 23 अध्याय उसके 12 से 14 पद में हम आगे पढ़ते हैं, और जिस दिन तुम पूले को हिलवाओ उसी दिन एक वर्ष का निर्दोष भेड़ का बच्चा यहोवा के लिए होम बलि चढ़ाना और उसके साथ का अन्न बलि एपा के दो दसवें अंश तेल से सने हुए मैदे का हो और सुखदायक सुगंध के लिए यहोवा का हव्य हो और उसके साथ का अर्घ हीन भर की चौथाई दाख मधु हो। और जब तक तुम इस चढ़ावे को अपने परमेश्वर के पास न ले आओ उस दिन तक नए खेत में से न तो रोटी खाना और न भुना हुआ अन्न और न हरी बालें। यह तुम्हारी पीढ़ी पीढ़ी में तुम्हारे सारे घरानों में सदा की विधि ठहरे। प्रिय मित्र, बलिदान के साथ उस दिन उत्सव मनाना शामिल था। कोई भी पाप बलि इसमें शामिल नहीं किया गया है क्योंकि यह मसीह की मृत्यु में शामिल था।
पाप की समस्या का अंत किया गया है। ये बलिदान मन भावन सुगंध है, जैसे कि दूसरा कुरिन्थियों की पत्री पांच अध्याय उसके इक्कीस और यूहन्ना रचित सुसमाचार चौदह के उन्नीस में लिखा हुआ है। जो पाप से अज्ञात था उसी को उसने हमारे लिए पाप ठहराया कि हम उसमें होकर परमेश्वर की धार्मिकता बन जाएं। और थोड़ी देर रह गई है कि फिर संसार मुझे न देखेगा, परंतु तुम मुझे देखोगे, इसलिए कि मैं जीवित हूं, तुम भी जीवित रहोगे। प्रिय मित्र, यहाँ हमारे लिए एक महिमामय सच्चाई है। नई फसल का आनंद तब तक नहीं उठाया जा सकता है जब तक यह परमेश्वर के सामने चढ़ाया नहीं गया है। विश्वासियों के लिए मसीह की मृत्यु और मसीह का पुनरुत्थान हमें नया संबंध और आशीष देता है, जैसे कि दूसरा कुरिन्थियों के पत्री पांच अध्याय उसके सत्रह पद में लिखा है, सो यदि कोई मसीह में है तो वह नई सृष्टि है, पुरानी बातें बीत गई है, देखो वे सब नई हो गई। इसका अर्थ कुछ आदतों में कुछ परिवर्तन नहीं है, बल्कि इसका अर्थ हम पुराने आदम से हटाए गए हैं और प्रभु यीशु के साथ जोड़े गए हैं। अब हमारा नया उद्देश्य, नया लक्ष्य, नया आनंद और नया जीवन है। यह हमारे पुराने आदत को प्रभावित करेगा, करेगा ना? वह सब कुछ नया बनाता है। प्रिय मित्र, क्या आज आप एक नई सृष्टि हैं? क्या आपके जीवन को मसीह ने बदल दिया है? यदि नहीं तो आज मुझे और आपको जांचने की आवश्यकता है ताकि हम मसीह के निकटता में आ सकें और उस उद्धार के आनंद को प्राप्त कर अपने जीवन में शांति पा सकें।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
प्रिय दर्शकों, हम आपका धन्यवाद करते हैं कि आप इस कार्यक्रम में सहभागी हुए। मेरा विश्वास है कि आप इस कार्यक्रम के माध्यम से बाइबल के गूढ़ भेदों को समझ पा रहे हैं और आपका संबंध परमेश्वर के साथ प्रगाढ़ और मजबूत होता जा रहा है। हम चाहेंगे कि जिन आशीषों को आप इस कार्यक्रम के माध्यम से प्राप्त कर रहे हैं, उन्हें आप हमारे साथ भी साझा करें, ताकि आपकी गवाही को हम औरों को प्रोत्साहित करने के लिए बांट सकें। हम आपसे यह भी चाहेंगे कि जो आशीष या सीख आज आपने प्राप्त की है, उसे आप उन्हें ज़रूर बताएं जिनसे आप आज मिलेंगे या वे जो आपसे आज भेंट करेंगे। परमेश्वर का वचन हमें प्रोत्साहित करता है उन सब बातों के लिए जो उसने हमें आज्ञा दी और सिखाया, और तब वह हमसे यह प्रतिज्ञा करता है कि परमेश्वर जगत के अंत तक सदा हमारे साथ रहेंगे। हम चाहते हैं कि परमेश्वर आपके साथ सदा बने रहें, और इसलिए आइए हम धन्यवाद के साथ और प्रार्थना करते हुए अपने अध्ययन को समाप्त करें।
हमारे स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद देते हैं प्रभु कि आपने पापी मनुष्य के साथ संबंध स्थापित किया। यद्यपि प्रभु हम इस योग्य नहीं थे कि आप हमसे मेल करते, लेकिन आपने अपने बड़े प्रेम को, अपनी दया को सभी मनुष्यों पर प्रकट किया और हमारे लिए प्रभु यीशु के द्वारा से एक रास्ता स्थापित किया कि हम प्रभु यीशु मसीह में होकर आपसे मिल सकें। प्रभु आपने उस मंदिर के पर्दे को प्रभु यीशु की मृत्यु के द्वारा से दो भाग कर दिया कि आपके और हमारे बीच में जो भी अलगाव था वो दूर हो सके। पिता, आपको धन्यवाद देते हैं। हमारे दर्शकों के लिए प्रार्थना करते प्रभु, उन सबों के साथ आज आप फिर से हो। जो कुछ उन्होंने सुना है प्रभु, शैतान उनके मनों से इस शिक्षा को, इन बातों को लेकर के ना जाए, परंतु ये वचन जो आज उनके हृदय में बोए गए हैं ये फलवंत हो और उसके द्वारा से हम अनंत कटनी को देखने पाए। सभी बातों में आपको धन्यवाद देते हुए विनती प्रभु यीशु क्रिस्ट के नाम से मांगते हैं, आमीन।